हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी जहां भी हैं स्वस्थ होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी सही से चल रही होगी। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की जो वर्कशीट है वह कक्षा सात और आठ दोनों कक्षाओं के लिए है, जिसमें वर्कशीट जो है G14 पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। विद्यार्थी सबसे पहले यहाँ अपना नाम और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम अवश्य लिख लें। आज का जो टॉपिक है वह है ऑनलाइन क्लास के दौरान आँखों की देखभाल। ठीक है, मतलब ऑनलाइन कक्षाओं के दौरान हम अपनी आँखों की देखभाल कैसे करेंगे उस पर है। तो देखो बच्चों, सबसे पहले हमें ये देखना, जैसे कोविड नाइन्टीन महामारी जब से आई हुई है तब से सभी विद्यार्थी अपना जो ज़्यादातर जो टाइम है, समय है, वह मोबाइल पर, कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर पढ़ने के लिए दे रहे हैं। वहीं कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका पढ़ाई में कम मन लगने के कारण वो अपना ज़्यादातर समय टेलीविज़न में दे रहे हैं। इससे हमारे सेहत काफ़ी प्रभावित हो रही है। ठीक है, जिसमें सबसे ज़्यादा प्रभाव आँखों पर पड़ रहा है, जो आगे चलकर काफ़ी दिक्कत कर सकती है। तो इसी के संबंध में आज की आपकी वर्कशीट है। इससे आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा और बताई गई बातों को अगर आप अमल में लाते हैं तो ऐसे में आपकी सेहत को काफ़ी लाभ मिलेगा। तो बच्चों आइए अब हम क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान हमने अपनी पढ़ाई ऑनलाइन माध्यम के द्वारा जारी रखी है, लेकिन यह कभी-कभी आँखों को नुकसान भी पहुंचा सकती है। देखो बच्चों, पढ़ना ज़रूरी है। ऐसे में कोविड महामारी के दौरान आप सभी के लिए विद्यालय में पढ़ाई न हो पाने के कारण ऑनलाइन टीचिंग करना ही एकमात्र साधन रह गया है। तो ऐसे में ऑनलाइन पढ़ाई से हमारी आँखों और सेहत को काफ़ी नुकसान हो रहे हैं। इसे हम कैसे बचाव करें या इससे हम कैसे बच सकते हैं, ठीक है।
इसके उपाय क्या-क्या हैं, ये सारी बातें हम आज की वर्कशीट में देखेंगे और जानेंगे। ठीक है, और आप सबसे मेरी यही उम्मीद है कि आज आप जो भी पढ़ेंगे, ठीक है, जो समझेंगे, उसको अपने जीवन में भी उसका प्रयोग करेंगे। देखिए, ऑनलाइन अध्ययन के दौरान आँखों के तनाव को कम करने के लिए सुझाव दिए गए हैं आपको। ठीक है, जिसमें पहला सुझाव है पौष्टिक आहार लें। उदाहरण के लिए हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक, संतरा, अन्य खट्टे फल, शकरकंद, अंडे आदि। तो बच्चों देखिए, पौष्टिक आहार वे होते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप बाहर की चीज़ें जैसे कि समोसे, बर्गर, चाउमीन इत्यादि फास्ट फूड चीज़ें न खाएं, उनसे बचें। देखिए, और रही बात पौष्टिक आहार की, तो इसमें जो मुख्य रूप से देखें जैसे पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक, उसकी सब्जी खाएं, और फलों में संतरा, ठीक है, और अन्य और भी जैसे खट्टे फल हैं, आंवला, ठीक, शकरकंद और अंडा, ये सब चीज़ें आप खाएं। ठीक है, देखिए जैसे कि पालक फल में संतरा, ठीक है, खट्टे फल में हमने कहा कि आंवला, ये सब चीज़ें खाइए, ये सभी पौष्टिक आहार हैं। इनसे हमारा सेहत भी काफ़ी अच्छा रहेगा और आँखों की रोशनी भी ठीक रहेगी। देखिए, इसमें आगे बताया जा रहा है, जब अक्षर बहुत छोटे हों तो उन्हें जूम करके बड़ा कर लें। बिल्कुल सही, जब स्क्रीन पर काफ़ी छोटे अक्षर दिखाई दें तो आप स्क्रीन को जूम कर लें, यानी कि बड़ा कर लें, जिससे कि आँखों पर तनाव न पड़े। ठीक है बेटा। और नेक्स्ट है, ज़रूरत पड़ने पर ब्रेक अवश्य लें। देखिए बच्चों, बहुत लंबे समय तक लगातार फ़ोन या कंप्यूटर या टीवी पर पढ़ने से हमारी जो सेहत है उस पर बुरा प्रभाव पड़ता है। अतः चाहिए कि बीच-बीच में छोटे समय के लिए हम वहाँ से उठें, टहलें, पानी पिएं, उसके बाद दोबारा पढ़ने बैठ जाएं। ठीक है। और है, स्क्रीन से एक निश्चित दूरी रखें। स्क्रीन से जो दूरी होनी चाहिए वो कम से कम एक फीट की होनी चाहिए। कुल मिलाकर इतनी दूरी अवश्य होनी चाहिए कि वो अक्षर हमें साफ-साफ दिखाई दे। ज़्यादा नज़दीक या ज़्यादा दूर दोनों रूपों में पढ़ना हमारी आँखों के लिए काफ़ी नुकसानदायक है।
और नेक्स्ट है, स्क्रीन की रोशनी को अपने अनुसार करें। देखिए, स्क्रीन की रोशनी जो होती है उसे कुछ लोग ज़्यादा तेज़ या कुछ लोग बहुत कम कर लेते हैं, उससे भी आँखों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। विशेष रूप से रात में इसका प्रभाव दिन के अपेक्षा हमें ज़्यादा दिखाई पड़ता है, क्योंकि दिन का जो समय होता है उसमें सूर्य की रोशनी की वजह से इन चीज़ों की रोशनी हमारी आँखों को नुकसान नहीं दे पाते या कम नुकसान देते हैं। लेकिन रात को चूँकि सूर्य का रोशनी नहीं रहती, इस वजह से इसकी रोशनी यानी कि टैबलेट, लैपटॉप, मोबाइल, टीवी, इनकी जो रोशनी होती है ये सीधे आँखों को पड़ती है और वो उससे आँखें जो है हमारी ज़्यादा से ज़्यादा प्रभावित होती हैं। तो ऐसे में हम क्या कर सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ये प्रयास करें कि जो भी हमारा वर्क है पढ़ने का, लिखने का, ये सब सारा काम जो है अगर हम दिन में कर लें तो ज़्यादा बेटर होगा। रात के समय कम से कम इन चीज़ों का प्रयोग करने का प्रयास करें। ठीक है, अगर बेटा ये सभी बातों को अपने जीवन में प्रयोग किया जाए तो आप सभी का जो सेहत है वो अच्छा हो सकता है और आप सभी हमेशा स्वस्थ रह सकते हैं। तो वर्कशीट में इतना ही। अब आगे हम लोग कुछ प्रश्न दिए गए हैं उनको जानेंगे। देखिए, जिसमें पहला प्रश्न है, ऑनलाइन क्लास के लिए कौन सा आसन सही है? मतलब जो क्लास ली जाती है ऑनलाइन क्लास, यानी पढ़ने का जो सही तरीका है वो क्या है, हम उसको देखेंगे। देखिए, पहले चित्र में दिख रहा है कि एक लड़का है जो ऐसे कुर्सी के बल पीठ करके बिल्कुल पीछे की तरफ से करके और टेढ़ा सा बैठा हुआ है, तो और स्क्रीन यहाँ पर आप देख रहे हैं काफ़ी दूर है, तो ये जो आसन है ये ठीक नहीं है, ठीक है ना। और ये देखिए दूसरे आसन में दिखाया गया है कि जो लड़का है वो बिल्कुल स्क्रीन से समझिए उसकी आंखें एकदम सटी हुई हैं, तो ये आसन भी ठीक नहीं है, ठीक है, इससे आंखें बहुत प्रभावित होंगी। जो तीसरा है, यहाँ आप देख रहे हैं कि स्क्रीन काफ़ी दूर है, ठीक है, और ये भी बैठने का सही आसन नहीं है। जो रीढ़ की हड्डी है वो भी काफ़ी तिरछी है और गला भी तिरछा है, तो ऐसे में ये शरीर को नुकसान पहुंचाएगा, तो ये भी ठीक नहीं है। जो घ ऑप्शन है, इसमें आप देख रहे हैं कि एक लड़की पढ़ रही है और इसकी आँख से और जो स्क्रीन की दूरी है वो लगभग एक फीट की है, और इसका जो बैठने का तरीका है वो बिल्कुल सीधा है, और ऐसे में क्या है कि इसके शरीर पर काफ़ी कम दबाव पड़ेगा और ऐसे में वो काफ़ी देर तक पढ़ भी सकती हैं। तो ये जो तरीका है ये बिल्कुल सही है। ठीक है बच्चों, आप लोग भी इसी तरीके को अपनाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
जो सेकंड क्वेश्चन है वो है, आँखों को स्वस्थ रखने के लिए भोज्य पदार्थों का नाम लिखें और उनके चित्र बनाएं या चिपकाएं। ठीक है, तो आँखों को स्वस्थ रहने के लिए कौन सा भोज्य पदार्थ लें, तो देखते देखिए हरे हरे पत्तेदार सब्जियां, ठीक है, जैसे पालक, और फलों में पालक, जैसे फलों में क्या क्या आएगा, संतरा, आंवला, अन्य खट्टे फल और शकरकंद, अंडे आदि, इन चीज़ों का हम प्रयोग करें। ठीक है, और इनका यहाँ पे चित्र आपको बनाना है। तीसरा जो प्रश्न है, ऑनलाइन क्लास के दौरान हम अपनी आँखों की देखभाल कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं, पहला तो यह है कि जब अक्षर बहुत छोटे हों तो जूम करके बड़ा कर लें। ठीक है, अक्षर जब स्क्रीन में काफ़ी छोटे दिखाई दे रहे हों तो उसको जूम कर लें, जिससे कि हमें स्पष्ट रूप से दिखाई दे, जिससे कि हमारी आँखों पे जो दबाव है, जो तनाव है, वो ना आए। ठीक है, दूसरा हम क्या करेंगे, बीच-बीच में ब्रेक लें, लगातार नहीं पढ़ना है। कुछ देर पढ़ने के बाद हमें बीच में उठ के थोड़ा टहलना है, हवा में जाना है, पानी पीते रहना है, और फिर जब आप अच्छा महसूस करें फिर आपको पढ़ना है। मतलब लगातार ना पढ़ के कई बार में पढ़िए, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा आँखों के लिए और शरीर के लिए भी। देखिए, और हम इसमें क्या लिख सकते हैं कि स्क्रीन से निश्चित दूरी रखें। ठीक है, तो जो स्क्रीन है मोबाइल का या टैबलेट का या लैपटॉप का या टीवी का, कंप्यूटर का, तो इससे जो आ, जो निश्चित दूरी है लगभग एक फीट की, उतनी दूरी ज़रूर बना के रखें। ठीक है, जिससे कि आँखें कम प्रभावित हों। और चौथा, स्क्रीन की रोशनी को अपने अनुसार करें, न तो रोशनी ज़्यादा तेज़ होनी चाहिए और न ही बहुत कम की स्पष्ट दिखाई न दें। तो इन चीज़ों का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। ठीक है, तो बच्चों आज की वर्कशीट में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आज की वर्कशीट आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।